ऐलो फ्रेंड्स, फ्रेक्चर के बाद हड़ी का गलत चूड़ना, और अब कої ढूरी छची तरीका से जूड़ जाती है दूस्तों, उसे हम कहते है और ऑज बात कर दोस्तों, और की जो पहलता है तरीकिस्टक में ही और ऑज आध करेंगी तो friends इसा होता है जब भी हमारा जब fracture होता है तब हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर हमारा एकसरे देखके वो चेक करते हैं और उसका direction alignment चेक करते हैं कि वो सही है कि नहीं है और हमारा जो bone alignment है वो सही ना होने की कारण mal union fracture हो जाता है और इसके बाद दूसरा यह है कि मसल्स कुलिंग का चेक नहीं कर पाना और आपको डिरेक्ली प्लास्टर चड़ा दिया गया हो और उसके बाद जब प्लास्टर हटता है तो मसल्स कुल हो गया तब भी माल यूनियन वाली समस्या बन सकती है फ्रेक्चर के बाद आप ने जाता है और माल यूनियन के चांस बन जाते है तो फ्रेंट्स हम देखते है कि माल यूनियन कहां कहां पर होता है तो फ्रेंट्स आपकी जो क्लेविकल बॉन होते हैं यहां पर माल यूनियन हो सकता है उसके बाद हमारा यह जो हूमरस बॉन है और यहां पर यह जो लोवर और इस प्रक्राइब पर ब्रॉब्लम और पर एंदर छोटा चुछा आइं अगर अलाइमेंट लॉस्तो और इसा बात करते हैं कि हमारे पेर में जो हमारा घुटना है नी अरांड जो हिस्सा है हमारे घुटने की आस पास का ठीक है उसमें भी अगर सुप्राकॉंडिलर पाया जाए ना दूस्तों तो फिर वह अलाइमेंट अगर वहां पे सही नहीं होगा ना तो भी हमारा जो माल यूनियन का केस बन सकता माल यूनियन अगर हमारा जो फ्रैक्चर हो गया है तो उसमें कौन-कौन सी प्रॉबलम का सामना करना पड़ता है क्या कि हमें समस्य होती है तो सबसे पहली बात हमारी जो पेर की बात करें दूस्तों पेर का चोटा बढ़ा होना ठीक है जो सही पेर है वह अपनी नॉर्मल अगर जो यह प्रैक्चर वाला जो पैर है उसमें श्योटा आदी कि नहीं देखी गई है और होता है एसा कि जो फ्रैक्चर के बाद बढ़ प्राहां नें नॉद गए तिर्षीण का सामना करना पड़ सकता है और हमारा जो प्रामन का सामना करना पर्षां यह तो नाकी बराबर हो जाती है हम उससे कुछ काम ने कर दे है यह हम चल फिर नहीं सकते हैं हड़ी जूड़ने के बाद भी कभी अपर प्रोब्लम होता है माल यूनियन में और अगर हमारी अल्मो जो होती है उसमें भी अगर सरी अलामेंट ना हो दोस्तों तो भी वहां पर से इसा दिखाई देता है और यह उससे बहुत ज्यादा दिखतकार सामना करना पड़ता है कुछ लोग मुझे सवाल पुछते हैं कि मेरा फ्रेक्चर हुआ है और हम सर्जरी करवाना नहीं चाहते हैं तो क्या हम प्लास्टर से ठीक हो जाएंगे तो इसका जवाब यह है दो क्या मुझे से आपको यह सर्जरी नहीं करौते हैं तो नहीं करके क्या हो जाएं जह सबसे पहले अगर आपका फ्रेक्चर हुआ है कि वो आपको क्या कहना चाह रहे हैं फिर आप decision लिजिए अब friends बात करें mal union fracture अगर हमारा हो गया है तो इसका treatment क्या रहेगा कुछ degree में आपका जो bond है वो थोड़ा सा गलत जुड़ गया है और थोड़ा सा mal union हो चुका है तो उसमें आपको कोई visage treatment की जरूरत नहीं पड़ती है थोड़ा बहुत अगर deformative है या थोड़ा बहुत mal union fracture है दोस्तों तो उसमें समझ में नहीं आता है ठीक है तो इसमें आपको कोई visage treatment की जरूरत नहीं है लेकिन friends कुछ degree में ज्यादा अगर दिखाई देने में बहुत ही बुरा लग रहा हो और deformative आ गई हो जैसे की पैर बहुत ही छोटा हो गया हो दूसरे पैर से और उसमें moment में भी अगर आपको दिक्कत आ रही है और full moment नहीं आ रही है फिर वहां पे operation की जरूरत पड़ती है operative procedure करना ही पड़ेगा अगर फिर फ्रेक्चर हो जाता है दोस्तो तो माल यूनियन में हम operative जो हमारी procedures हो ती ह visit एक procedure के बारे में मैं आपको बताओ कि एक procedure सा कैसे treatment होता है तो उसमें माल यूनियन वाले हिस्सा होता है दोस्तोँ वहां पे fracture किया जाता है उसके बाद वहाँ पे plaster लगा दिया जाता है बॉन का सही alignment करके वो plaster लगा देते है यह procedure यह treatment लेने के बाद आपकी जो हड़ी की जो alignment है वो सही हो जाएगी वो सही alignment में चुड़ेगी और हड़ी की जो normal position है वही normal position वापस आजाएगी और यह जो procedure का जो use होता है वो सभी hospital में नहीं किया जाता है कुछ हो hospital ऐसी होती है दोस्तों कि जहां पर यह technique यूज होती है दूसरी अगर मैं process के बारे में बताओ दोस्तों तो दूसरा treatment का procedure है redoing the fracture surgically यह जो procedure होती है दोस्तों वो हमारी जो लंबी हड़ी होती है उसमें ज्यदा तर किया जाता है इसमें क्या होता है friends इसमें ऐसा होता है कि आपका जो fracture वाला जो part है उसको expose किया जाता है expose करने के बाद वहाँ पे जो bond का alignment है वो सही करके कुछ internally implant लगा दिये जाते है उसके बाद वहाँ पे bond crafting की जाती है और उसके बाद आपके fracture के असपस plaster लगा दिया जाता है यह treatment से आपकी जो हड़ी है वो दिरे दिरे अच्छे से जुड़ जाती है सही alignment में और आप normal position में वापस आ जाते हो तीसरी procedure की अगर मैं बात करूँ तीसरी treatment की mal union के लिए तो यह procedure ऐसा है जिसमें हमारी जो mal union जहाँ पे deformative थोड़ा सा problem हो जाता है वहाँ से bond काट लिया जाता है जो third procedure है उसमें डॉक्टर x-ray में चेक करते है कि कि कितने degree पर कितने angle पर का जो bond alignment है वो सही नहीं है तो जो सही नहीं होने वाला जो part होता है उसको doctor काट देते है उसके बाद plating वगेरा लगाया जाता है और फिर plaster लगा दिया जाता है तो friends मैंने आप लोगों को three procedure के बारे में बताया यह तीन जो है वो basic procedure है जो mal union के case में ज्यादा तर use होती है और इससे जो mal union में जो problem आती है दोस्तों तो वो लोग अच्छा से ठीक हो जाते है यह treatment लेके और वो अपनी normal life में वापस आ जाते है तो यह जो मैंने आपको treatment बताई दोस्तों इसमें आपको बॉन को सही alignment में लागके उसका specific treatment करके आपकी बॉन को normal position में लाई जाती है और जिससे आप थोड़े समय के बाद अपनी normal life में वापस आ जाते है इस वीडियो अच्छा लगे तो इसको like कर देना थैंक यू